हेलो क्लास एट के विद्यार्थिगन इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर वन साइन्स का जिसका नाम है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट ठीक है तो चलिए हेडिंग दे दीजिए और उसमें सबसे पहले पढ़ेंगे हम क्रॉप के बारे में क्रॉप के क्या से होते हैं यह जब हम करते हैं एगरी कल्चर बोलो यस और नॉट एगरी लिख दो फिर कल्चर लिख दो हो जाएगा एगरी कल्चर का मतलब क्या अधा खेती जब खेती करोगे तभी न प्रोड्यूस कर पाऊगे क्रॉप को ठीक है तो क्रॉप प्रोड्यूस होता है क वाटी जागरी कलचिर तो जबाब मेरे पास क्या होना चुछ होना चाहे है तो एकरी कलचर एक जो है ब्रांच है ब्रांच और गधिल जिकल साइंस ठीक टानौider ब्रांच अफ ब्रांच में बाहरा was not chemistry में chemicals के बारे में पढ़ते हैं और biology में living things, plants और animals के बारे में पढ़ते हैं तो science को mainly दो भागों में बढ़ता गया, एक physical science, एक biological science physical science में non living thing और biological science में living thing के बारे में पढ़ा जाता है यहाँ पर कौन सा है biological, living thing, simple सी बात है, plants क्या होते है, living thing होते है तो यह biological science में ही आएगा चीखे न, which dills यानि जिसमें हमको पढ़ना है है न, या जो बतलाता है क्या बतलाएगा हमें इसमें हमको क्या पढ़ना है cultivation of soil cultivation of soil है न, and rearing of animals आपके गाउं में मचली उत्पादन, अगल बगल या, है न, मुर्गी पालन भी आपने देखा होगा आसपास कहीं पर होते हुए तो वो भी agriculture का ही एक पाठ होता है चीख है, cultivation of soil का मतलब यही हुआ कि soil का help लेकर के है न, उसको cultivate करके उसको जुताई करके है न, उसमें फसल लगाना चीख है, तो यह सब जो चीजें है cultivation of soil और rearing of animals है न, किसी भी plant को उगाने का crop को उगाने का सबसे पहला प्रोसेस क्या है soil को prepared करना है न, cultivate करना और animals को रियर करना जिस ब्रांच में हमको सिखाया जाता है उस ब्रांच का नाम क्या है agriculture आई बार समझ में अब agriculture जो word है आपके मन में आता होगानक भी है और उसका कोई ने कोई मतलब होता है agriculture का मतलब जैसी अगरी कल्चर कोई बोलता है तो मेरे दिमाग में आता कि खेती करना है न, तो agriculture क्यों चुना गया खेती करने के लिए यही इंग्लिस वर्ड क्यों चुना गया तो आपको यह मालूम होना चाहिए कि एक लैटीन वर्ड है मतलब एगरी कल्चर एक्शुल में कैसा वर्ड है लैटीन वर्ड है मतलब एक तरह से आप बहुत सकते एक्जैक्ली लैटीन वर्ड नहीं है यह तो इंग्लिस वर्ड है बट इसको लैटीन वर्ड से ग्रहन किया गया है लैटीन वर्ड को इसमें चेंज कर दिया ना मत तब होता था सब्सक्राइब क common से एक लैट इन वर्ड जिसका नाम था इगर याल रखेंगे और दूसरा जो लैटीन वर्ड है उसका नाम है कल्टरा है एगर का मतलब होता था कंसे है न और कल्टरा का मतलब होता था का cultivation और कल्टीवेशन का मतलब तो आप जानते यह खेती करना तो फिल्ड में खेती करना और खेती करने का सारा का प्रोसेस है ना मिट्टी को तयार करना पटवन करना इस तरीके का वो सब आएगा तो फिल्ड में खेती करना डाइस कॉल्ड एगरी कल्चर आई बास समझ में तो एगरी कल्चर दो वर्ड्स लैटीन वर्ड से आए हैं कोई पूछे का कौन-कौन एक का नाम है एगर दूसर मिलते हुए बर्ड थोड़ा सभी मैचिंग हो जाता है तो हो जाता है काम और थोड़ा सा यह काफी मैचिंग है आप ध्यान दोगे समझ में आपको आजाएगा तो इतना हो गया क्लिए शुरुवात में एक वर्ड आया था अरे यह क्रॉप के बारे में तुमने पढ़ा नह है ठीक है ना क्रॉप का मतलब ऐसे जनरली हम अपने लैंग्वज में बोलते हैं कि क्रॉप का मतलब होता है क्या अनाज है ना यह हम क्रॉप का मतलब फसल से डिनोट करते हैं अनाज दूसरा कुछ हो जाएगा क्रॉप का मतलब क्या होता है फसल ठीक है तो क्रॉप का डिफ हो भाइट का क्रॉप में दान में दिखेगा क्या दिखेगा क्यूं क्योंकि यह क्या है क्लांट होने चाहिए वह पलांट ही तो होते हैं घान का जो पौधा होता है यह हूं का ठीक है छोटे पौधे होते हैं और वो सब एक प्रकार के होते हैं बीच में कोई दूसरा चीज मिक्स नहीं किया रहता है जब आप क्रॉप की बात करते हैं ठीक है तो प्लांट ऑफ क्या होगा बतलाएस अजिसको उगाया जाता है और कल्टिवेटेड और कल्टिवेट भी किया जाएगा उसको ते इस कि खेती की जाएगी इन लॉटे और मात्रा क्या होगी बहूत बड़ी मात्रा होनी चाहिए तब ही उसको क्रॉप कहेंगे तो जनरली जो होता है ना क्रॉप बड़ी मात्रा में ही किया जाता है कि प्रोडक्शन व landfill क्रोफ का प्रोडक्शन बड़ी मात्रा में होता है सब थोड़ी है कि एक था जमीन में जुन दो कथा जमीन में उगा दिए Low level वाने के लिए एक बड़ा एरिया की जरुरत पढ़ती है ॥ जरूरी नहीं क्या होता एक पौधा होता है और सेम काइन प्रकार क्या होता है एक ही तरह का ग्रोन जिनको उगाया जाता है कल्टिवेट किया जाता है लार्ज में बड़ी मात्रा में तो इस तरह के जो पौधे होते हैं उनको कहा जाता है क्रॉप बोलो यस और नौट तो समझ में आ गया इतना अभी definition में हमने जाना कि क्रॉप एक प्रकार का क्या है प्लांट तो कोई भी प्लांट होगा तो उसके बहुत सारे प्रोड़क्ट हो सकते जरूरी नहीं कि प्रकार का प्रोड़क्ट हो जैसे सरसो का एक पौधा है है ना उससे आप उसके पतियों से साग का भी utilization कर सकते हैं। साग बनाते हैं और उसके जो zweiten से ऊवल ही निकाले जासे तो अलग-अलग पोदहाँ पोधों कर अलग अलग पार्ट का यूच किया जाता है है ना क्या करने में में भोजण Bena में में इसे काम तैंव आहर भी काम होगा तो वह बी तो क्रॉप क्रोप एक प्रकार का प्लांट है और वो क्या करेगा प्रोड़क्ट करेगा बहुत सारे चीजों को है ना तो उसको प्रोड़क्ट ही एक्चुल में बोला जाएगा और ऐसे जनरल नाम उसका होता है उसको बोलायाता है क्रॉप प्रोड्यूस यानि कोई भी क्रॉप है न जो भी प्रोड़क्ट उसका होगा उस प्रोड़क्ट को क्या बोलेंगे क्रॉप प्रोड्यूस ठीक है क्लेर बात समझ में आ गई अब आपके मन में आ रहा होगा कि क्रॉप प्रोड्यूस क्या है अगर एक अधिक जांपल दे दिए तो क्रॉप में कुछ भी हो सकता है कोई एक प्रकार क्रॉप प्रोड्यूस का नहीं है वो क्या हो सकता है ग्रेंस हो सकता है यानि आनाज हो सकता है जो आप खाते हो है ना उसका रूट्स आप यूज कर लोगे तो वही क्रॉप प्रोड्यूस हो जाएगा अगर उसके फाइबर का यूज क करें सब्सक्राइब बन तो सब्सक्राइबistes कहलें तो किल घंडिते हैं मैं ह mutual कर देता हूं ट आप सब्सक्राइब क्रॉप्स को ही मैं चेंज कर देता हूं क्या उनके टाइपस में ठीक है जैसे एक ऐसा क्रॉप होता है जो जिसका मुख्य काम होता है कि वह आपको सेरियल और आपको ग्रेंड प्रोवाइड करें कि एक तो एसी या आरी आराइएल सीरियल होता है इसको भी प्रोणाउसेशन मैंने करके देखाना तो सेरियल होता है आप जाके गूगल पर सर्च मारना वैसा ही कुछ आता है तो इसमें कौन-कौन प्रोडक्स है बतलाओ राइस चावल चावल में क्या होता है ग्रेनी तो होत देगा तो आप यह भी जवाब दे सकते है बैरले यानि जो को बोला आता है है जो यह सब प्रोड़क्ट ऐसे हैं जिनसे हमको ग्रेन प्राप्त होता है अनाज प्राप्त होता है में तो यह हैं क्या उसके बाद फाइबर क्रॉप ऐसे क्रॉप यह होगा कौहसे क्रॉप शिरियन और यह कौह सें कर inteकॉन फॉप है फाइबर वाइबर ग करहता हैं जैसे जूत का पॉधा आंपको फाइबर दिता है या कॉटेण का पॉधा आपको फाइबर दिता हैं पहले जमाने में जूटक जू है प्रोड़क्शन गाउं में हर में और उसको फिर काट करके पानी में फेक करके एक तरह से उसके जो ऊपर छिलका होता है उसको बाहर निकालने के लिए उसके अंदर वाले जो हाड पाठ है उसको सणया जाता था अपने घर पर जाकर के दादा जी से पूछेगा वह आपको बतलाएंगे और उसी से सारा पगहा बनता था पगहा जानते हैं पौधो बोल रहा हूं जानवरों को बाहने के लिए जो यूज होता है तो पहले खरीदना नहीं पड़ता थ ठीक है तो दिस इस फाइबर क्रॉप अब आई बास में कॉटन कि लडी है पेंड़ पर होता है और उसके बाद फिर और प्रकार है इसके बिलकुल पल्स दाल का जैसे ग्राम यानि चना की दाल एना पीज यानि मटर की दाल एना बीन्स एना इसका हिंदी बीन्स ही होता है सक्षेवा करते हैं सब बहुत सारे परकार है क्रॉप के प्रकार अलग क्रॉप अलग अलग तरीके से हमारी सेवा करते हैं कुछ लोग फैबर के फ़र में कुछ लोग फर्ल्स के फर्म में में घ्रेट के फर्म में और बाकी भी अलग अलग करेख सकते हो ठीक ही उसके बाद है default दिन कि बहुत सारे सब्सारे उससे पहुंद है गावं एकदम ज्यादा सरसो का तेल क्लही नहीं कल नहीं आज पर आके लाया हूं मैं सरसो का तेल ग्राउंड नट ग्राउंड नट सुने होंगे मुंफली का तेल ठीक है ना उसके बाद सनफ्लावर सुर्मुखी का तेल तो इस सारे क्या है परकार है ओल ठीक है अब इसमें जितने भी सर्यवस क्रॉप थे या ग्रेंड यह सोर्स होते हैं कि elephants के या इनको खायेगा तो आपको जो nutrients मिलेगा वो carbohydrate मिलेगा आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा carbohydrate क्या होता है एक प्रकार का nutrients होता है और कैसा nutrients होता है ऐसा nutrients होता है जो provide करता है क्या energy क्या देता है energy और कैसी energy ततकाल energy खाएगा energy feel होगा इसी दिने जनरल भोजन में इनका यूज होता है रोज खाते नहीं है फिक्स को रोटी खाते हैं ना भाई तो वेट खाया हमने ठीक है तुरंत energy देती है तो कि लाइफ हो करने के लिए डेलाइफ में जितने फिप्रोसेस के लिए उनको करने के लिए से पढ कि है यह तो जाने के आपको All ब्रान में भी उज़ता है पुल्स जो होता है वो यह आपको देता है प्लोटीन का बहुत सोर्स है और उनके लिए ज्यादा जो क्या है नहीं है जो वेजेटेरियन है उनको पर्टीन बहुत ज्यादा प्रोवाइड करता है तो ऐसा नहीं है कि आपको नन्वेज खाना पड़ेगा है अगर आपको प्रोटीन चाहिए तो आप पर से भी ग्रहन कर सकते हैं उसके बाद यहां पर मैंने लिखा था ओएल के बारे में तो इसका जो में जो यह प्रोड़क्ट है यह आपको प्रोवाइड कराता है फैट यानि अगर आप घर में जाते होंगे तो घर पर मा जो है या पिता जी या कोई भी आपको डाटता होगा जब आपको भी वेली चीज खाते हो होंगे तो यहना तो किसी भी चीज में अगर यूज किया रहा है बहुत ज्यादा तो आपके सरीर को फैटी कर सकता है क्योंकि नामी है उसमें क्या है भाई कौन सा न्यूटिरेंट से फैट है ठीक है तो ओल जो है वो सबसे बड़ा सोर्स है किस न्यूटिरेंस का फैट का फैट को क्या बोलते हैं फ्यूचर एनर्जी गिविंग फूल यानि यह आपका सभी में स्टोर हो जाता है बाद में इस एनर्जी का यूज किया जाता है ठीक है